मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए एंड सब्सक्रेब कीजिए लेटस कीजिन स्ट अबडेश के लिए बेल आईक्वन को प्रस कीजिए चले स्टार्ट करते हैं मैक्रेम कीचेन हैंगर बनाने के लिए 2 इंच की रिंग मैक्रेम 2 कलर यह मैंने 4 मिटर का 2 कॉर्ड लिया है यह वाइट कालर का 4 मिटर का 4 कॉल लिया, इसको मैंने 2 मिटर का 2 कॉल लिया है, small size bit, belt, key hook, lighter, scissor, चले स्टाट करते हैं, मैंने रिमें कॉट्स टार के complete किया है, यह सभी कॉट्स 4 मिटर की है, अभी यह 2 मिटर का single कॉल लेनी है, इसको ऐसा पोल्ड करके, एक कॉट्स का बाजी में डालनी है, अभी मैंने जब कॉट्स टाल के complete किया है, अभी ऐसा ही दुसरा एक single कॉट्स लेनी है, यह भी 2 मिटर की है, इसको बेसा पोल्ड करके, एक कॉट्स का इस एड में डालनी है, मैंने इदर single कॉट्स किया है, और यह सेड में भी single कॉट्स किया, यह दोनों कॉट्स दो मीटर की है, अभी बीच का इस चार कॉट्स को सिंपल सन नाट टालनी है, अभी एक और लेके, इस अभी कॉट्स इसको पर पाइपिंग करनी है, इसको पीछे करनी है, अभी वाइट वाला कॉट्स को पाइपिंग करनी है, अभी वाला कॉट्स को पाइपिंग करनी है, अभी वाला कॉट्स को पाइपिंग करनी है, मैंने इदर पाइपिंग कम्प्रेट किया है, ऐसा ये सेड में भी पाइपिंग करनी है, रेकॉर्ड लेके, इसको पर पाइपिंग करनी है, अभी वाला कॉट्स को पाइपिंग करनी है, अभी वाला कॉट्स को पाइपिंग करनी है, अभी वाला कॉट्स करनी है, तंजी वाला कॉट्स करनी वाला kuट्स करनी है, कर दो कर दो अब ये सेड में भी पाइपिंग कम्प्रीट हो गई अब इधर गाट बनानी है पहले दो कर लेनी है ये सेड से दो कर लेके इसा भी काट कुपर गाट बनानी है कर दो कर दो कर दिद् zeあるनि-धा बत्र ब 새벽 गाट नarks अब इसके कर दो कर दो – अब अाट पुश Śखेब ये हमे ईसा वे बनाना कर दो कर दो किन प्रेएपिंग आह में आह पुश्ड कर दो कि दोब्त अभी एक और लेके ऐसा भी कॉट्स को पिपिंग करनी है अभी एक और को पिपिंग करनी है जो कॉट्स को पिपिंग करनी है अभी एक और को पिपिंग कॉट्स को पिपिंग करनी है मैंने जड़ में पाइपिंग करके कॉट्स किया है अभी एक और को ऐसा रखके एक और से पिपिंग करनी है अभी एक और को ऐसा रखके पाइपिंग करनी है ऐसा भी कोट्स को पिपिंग करनी है अभी एक और को पिपिंगings पिविंग इसक्ष और से अभी एक और को खम सानी है अभी एक और को जानी है ऐसा अभी एक और को खम से ऊभीन अधर तक पाइपिंग करनी है एक और तक आधर तक पाइपिंग करनी है अभी ये लास्ट वाला कॉर्ड में बिट्स डालनी है बिट्स डालके पाइपिंग करनी है अभी फिर ये कॉर्ड लेनी है एक और से पाइपिंग करनी है अभी बिट्स डालके पाइपिंग करनी है अभी ये उपर आया वाकार को भी इसके अंदर पाइपिंग करनी है अभी ये दो लाइन में पाइपिंग हो गई ये दो लाइन में पाइपिंग कंप्लीट हो गई अभी पाइपिंग करनी है अभी ये कॉर्ड चोड़के ये वाइट वाला कॉर्ड से पाइपिंग करनी है अभी ये पाइपिंग आएपिंग ये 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 कर दो कर दो यूप परका काड को भी केंदर पाइपिंग करनी है अभी इसरे लाइन में भी पाइपिंग कम्लीट हो गई अभी ये काड को फिर से टार्ण करके पीछे लेके आनी है कर दो कर दो वा दो अभी ये कर दो कर दो कर दो कर दो इस तक पाइपिंग कंप्लीट हो गई अभी फिर ओपर से एक और लेखके पाइपिंग करनी है कर दो कर दो अब ही ओपर पाइपिं किया और को बिसकेंद है पाइपिंग करनी है अब इधर पहले इधर एक काट छोड़ दिया अब इसको इसके अंदर पाइपिंग करनी है अब इसके लाइपिंग करनी है ये कॉर्ड देजिए कर दो अब ये दोनों पॉड को भी इसके अंदर पाइपिंग करनी है अब ये तीसरा लाइन में भी पाइपिंग कंप्लीट हो गई अब ये एक और को इधर पाइपिंग किया हो जगह पर ये अंदर डालनी है किसी से इसको इसके अंदर टाइप से खरके निचे से निकालनी है और को टाइट करनी है और रिजन पो इसके अब ये पुरा लिफ डिजन कंप्लीट हो गई ऐसा ही एसाइड में भी लिफ डिजन बनानी है एसाइड वाला ये कॉर लेनी है इसको इसको रखके पाइपिंग करनी है कर दो बनानी है कर दो बनानी है अब इंदर तक मैंने पाइपिंग किया है अब ये लास्ट वाला कॉड में बिट्च डालनी है बिट्च डालके पाइपिंग करनी है अभी एक लाइन में पाइपिंग कंप्लेट हो गई अभी दूसरा लाइन का पाइपिंग करनी है ये वाला कॉड लेके पाइपिंग करनी है पाइन के लाइपिंग करनी है ये लाइपिंग करनी है झाल कॉड में बिट्ग दुड लेके लाइपिंग करनी है ये झाल कर दो कर दो कर दो परका का साझिए के अंदर पैपिंग करनी है अभी दूसरा लाइन में पैपिंग कंप्रेट हो गई अभी तिस्रा लाइन में पैपिंग करनी है इए परड छोड़के अभी ये वाइट वाला पर से इसरा लें में पाइपिंग करनी है अब ये दोनों कोड़ को इसके अंदर पाइपिंग करनी है अब इदर तीसरा लें का पाइपिंग कम्प्लीट हो गई अब ये कोड़ कोई उससे टर्न करके पाइपिंग करके दर तक लेके आनी है अब ये कोड़ करनी है अब ये कोड़ब ये कोड़ सक्वेछ पाइपापिंग करनी है इदर पाइपिंग कम्प्लीट हो गई और दो लाइन में पाइपिंग करनी है दो लाइन में पाइपिंग करके कम्प्लीट किया है अभी एक और को कि इसा इदर आप अपने से निकालनी है इसे इदर भी गयाप बनाके अदर से एक और को लेकर जानी है यह को हुझा रखके ऐस तर से ने तो केशी में को कीशनी बलाए नेकर जानी है यह में नीचे से इक और को किशनी है अब इदर एक दोनों कोड को टाइट करनी है टाइट करके एक कोड को इसको पर लेक्यानी है लेक्या के साइड वाला कोड से पाइपिंग करनी है लेक्या करनी है अभी लास्ट वन अकॉर्ड में बिर्स टालनी है अगर बिर्स टाल से पाइपिंग किया है अब इदर एक वरा पाइपिंग कम्प्लीट हो गई ऐसा यह फैर में पाइपिंग करनी है अब इनिचे से एक और को इस और में लेक्या करनी है अब इनिचे से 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 लेक्या करनी है कर दो कर दो कर दो कर दो विए लास्ट वारे कार्ड में विट्स डालनी है विट्स डालके यू वाइपिंग करनी है इसर भी पाइपिंग कम्प्रिट हो गई दोनों से पाइपिंग कम्प्रिट हो गई अभी बेच में गाट बनानी है इसर के दो कर लेनी है इसर के दो कर लेनी है इस अभी पाइपिंग को पर गाट बनानी है अभी एक और लेके इस अभी पाइपिंग करनी है अबर करका कैसा बैमंड का डिजन बनाए ऐसा इधर भी ऐसा डिजन नहीं चाहिए अभी चाहिः कर दो कर दो अब ये सेड में पाइपिंग कम्प्लीट हो गई ऐसा ही सेड में पाइपिंग करनी है मैंने सेड में पाइपिंग करके कम्प्लीट किया है अब ये पुरा डिजन कम्प्लीट हो गई मैंने एक डिजन बनाने के बाद नीचे दूसरा भी डिजन बनाई ऐसा ही तीसरा और चोता भी डिजन बना के कम्प्लीट किया मैंने उपर से पांच डैमंड बना के कम्प्लीट किया है और लिप का डिजन मैंने चार सेट बना के कम्प्लीट किया आपको जितना लेंग में चाहिए उतना लेंग में वे डिजन बनानी है अभी नीचे बेल्च डालने के लिए कॉट्स को क्रास्ट में काटनी है मैंने कॉट्स को क्रास्ट में काटके लेटर से चिपका आया फिर बेल्च डालके कंप्लीट किया है मैंने ये डायमड का डिजेन में की हुट्स लगा के कंप्लीट किया है उपर रिंग में भी डिजन बनाके कम्प्लीट किया अब यह पूरा इसे रहेंगर कम्प्लीट हो गई फ्रेंड्स मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्रेब कीजिए फिर मिलेंगे नया वीडियो में नया डिजन के साथ बाँ